स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल प्रोफिशनल ब्यूटी वार्ड में कैसे हैं आप सब सो आपके लिए आज जो मैं वीडियो रेकर आई हूँ देखे बहुत जादा टाइम बचने वाला वीडियो है क्योंकि कई बार क्या होता है हमाई पास बहुत जादा ब्राइट्स होती है और ऐसे में हमाई पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम हर एक स्टैफ फोलो कर सके और पाडलर्स में secretly ये वाला बेस बनाया जाता है तकि आपके क्लाइंट को पता ना चले कि आपने क्या यूज किया है तो अगर आप भी ऐसा कुछ आते हैं क्योंकि देखिए इसके पीछे क्या रीजन्स होते हैं वो मैं आपको आगी वीडियो में बताऊंगी लेकिन ये बेस बनाके हमको बहुत ज़्यादा होने वाला है क्योंकि इससे हमारा टाइम बहुत ज़्यादा बचतता है ओर हम क्यों बनाते है इससे हमको और क्या प्रफित है ये भी मैं आपको बताऊंगी अप anlatay है और उससे पहले हम एक बार देख लेते हैं कि कहूं कि किस तरा से ये बे वर्डिंग आप ले सकते हैं आप मैं आपको शॉइस भी बताऊंगे इसमें सबस्क्राइब भी बताऊंगी कि आपके पास अगर कोई प्रोडेक्ट नहीं है तो आप उसमें क्या एड कर सकते हैं आपको किसी घर में मेकप करना है और आपका स्कीन टॉन भी सेम नहीं है और सिर्फ आपके पास आपके ही स्कीन टॉन का प्रोडेक्ट है लाइक अभी देखें मैं कोई भी डाक कलर का शेड लेती हूँ लाइक मेरे पास यह dark color का shader ठीक है मैं इसी से आज customize base बनाऊंगे और इसी से मैं आपको बताऊंगे कि आप सभी skin tone पर कैसे work करेंगे ठीक है so video पूरा देखना और हम देखेंगे किस तरह से हम customize base ready करेंगे जिसे कि आपका time का बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगा आप easily इतना कम time में किस तरह से make up करेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगे ठीक है so देखें customize base बनाने करें सकसे पहले आपको ले लेना है कोई भी जैसे आपके पास यह जरूरी नहीं है तो आप वो भी ले सकते है को concealer stick है, pain stick है आप वो भी ले सकते है ठीक है तो वो जो आपके पास available हो आपको वही ले लेना है ठीक है, first product हमने इसमें add कर दिया है इसके बाद में हम इसमें add करेंगे देखें, यह है compact अब यह जो compact है इसमें देखें, मेरे पास दो shades है मैं आपको दिखा दूँ एक तो यह थोड़ा सा shimmery है और यह matte है अगर आपको matte look चाहिए तो फिर आप यह add कर लेंगे और अगर आपको थोड़ा shimmery सा look चाहिए तो आप यह add कर लेंगे तो देखें, मैं यहाँ पर थोड़ा सा shimmery add करूँगी ठीक है आपको इस तरह से scratch करते हुए इसको निकाल लेना है half tablespoon आपको यह add कर देना है ठीक है लग भग यह देखिए यहाँ मैंने इसको add कर दिया है ठीक है थोड़ा सा मैं इसमें matte भी add करूँगी यह आप skip भी कर सकते है एक ले सकते है कोई भी जरूरी नहीं है आप दोनों add करे मैंने दोनों add किया है बाकि आप एक भी add कर सकते है ठीक है next product हमको इसमें क्या add करना है so देखिए next product अगर आपको थोड़ी से shine चाहिए आपके base में होता है ना आपने देखा होगा हम थोड़ा सा glossy makeup look करते है तो वैसे आपको थोड़ी shine चाहिए तो देखिए यहाँ पर मेरे पास है highlighter ठीक है तो यहाँ पर से देखिए highlighter अगर आपको dark tone में चाहिए तो आप यह वाला shade mix कर लेंगे या फिर आप यह वाले shade पर भी जा सकते है मेरा concealer dark है अगर dark बनाना हूँ तो यह add करेंगे और मेरा वैसे dark ही बनने वाला है बट मैं highlighter थोड़ा सा light shade का add करूँगे इसमें तो बहुत ज़ादा add नहीं करना है थोड़ा ही add करना है आप pink भी ले सकते हैं आपको थोड़ा सा बेस में pink pink सा look चाहिए तो लेकिन यहाँ पर मैं pink add नहीं करूँगे उसके लिए मैं आपको other option दे दूँगे आप वो कर सकते हैं ठीक है तो देखें यहाँ पर मैंने add कर लिया है highlighter आप इसकी जगह illuminators भी use कर सकते हैं और oily skin है तो आपको dry highlighter यूज़ करना है और dry skin है तो आप जो liquid illuminators आते हैं वो use कर सकते हैं फिर strop cream भी आप यहाँ पर use कर सकते हैं ओके next देखें हम सर्दियों में base बना रहे हैं तो next हमको यहाँ पर कोई भी देखें आप oil यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपका यह जो base है वो oxidize हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर मैं यह face oils आते हैं वो use करूँगी देखें इस type के जो capsules आते हैं जिसमें की vitamin A होता है ठीक है vitamin A capsule वो मैं यहाँ पर add कर रहे हूँ ओके तो यहाँ पर मैंने इसकी 2-3 drop आप 4-5 drop अपनी choice के अनुसार आपके skin type के अनुसार ले सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर मैंने थोड़े से drops यहाँ पर add कर दिये है 4-5 drops के something हमने यहाँ पर add कर दिये हैं इसमें और इसके बाद में देखें next product हमको यहाँ पर क्या add करना है so next product हम add करेंगे यहाँ पर primer ठीक है अगर client के बहुत ज़्यादा open pores है तो आप pore minimizer primer यूज़ करेंगे otherwise आप matte primers आते हैं वो भी use कर सकते है so देखें यहाँ पर pore primer मैं use कर रही हूँ और यह भी मैं half table spoon यहाँ पर use करूँगी next हम इसमें add करेंगे यहाँ पर बशने वाले हैं और कितना easy हमारा काम होने वाला है अब आपको क्या करना है इसको काफी अच्छे से आपको mix करना है और mix करने के बाद मैं आपको यह भी बताऊंगी कि इसको light dark कैसे क्या करना है किस तरह से आपको skin tone के according इसको use करना है so mixing आपकी proper होनीचे mix आपको इसको बहुत अच्छे से कर लेना है so मैं इसको जल्दी जल्दी mix कर लेती हूँ so यह mix हो रहा है तब तक हम थोड़ी बात कर लेते हैं so देखे guys अगर देखे हम parlors में work करते हैं और अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपके client को जो हमको बहुत जादा pay नहीं करते हैं तो ऐसे में आप इस type के अगर customize base बना कर रख लेंगे तो फिर आप इन base को उठा कर और जल्दी से work कर सकते हो और यह आपका secret base हो जाएगा आपके partner का secret भी रहे गए और आपका बहुत जादा कुछ इसमें invest भी नहीं हो रहा है तो जहां भी आपको कम अगर आपको charges मिल रहे हैं तो वहाँ पर भी आप इसको easily apply कर सकते हैं आपको client को मना करने की ज़रुरत नहीं है कई बार होता है कि हमको नहीं अगर समझ आता है कि जैसे हम लोग makeup के चलो 1500 रुप लेते हैं 1000 रुप लेते हैं light makeup के 1100 रुप लेते हैं लेकिन बहुत बार clients हमारे पास ऐसे भी आते हैं जो की चाहते हैं कि हम उनका makeup 500 या 800 रुप में ही कर दे देखिए area का फर्क पड़ता है अगर area अच्छ है तो 5000 रुप भी आपको मिलते होंगे light makeup के 10 1000 रुप अभी मिलते होंगे लेकिन सारी बात area पर होती है कि आपका area कैसा है तो इसलिए हमें भी इस तरीके की tricks हमको follow करनी पड़ती है तो देखिए यहाँ पर ये dark skin tone का हमने base ready किया है ठीक है और आप देख सकते हैं कितना इसमें glow है कितनी इसमें चमयगा और एकदम natural base है you can see कितना natural base है और कितने अच्छे से ये set हो रहा है ठीक है तो ये dark skin tone का base हो गया कितना अच्छे से set हो रहा है हमको थोड़ा सा glossy base चाहिए था तो आप इसकी finishing भी देख सकते हैं अब देखिए इसमें next product हमको क्या add करना है अब हम इसको थोड़ा सा light करेंगे अब आपको जैसे skin tone पर काम करना है उसके according आप इसमें product add करेंगे ठीक है तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें add कर रही हूँ थोड़ा सा white color ये ये flush palette है इसमें से मैं white add कर रही हूँ आप LA girl के जो fixing pigments आते हैं वो भी यहाँ पर add कर सकते हैं मैंने एक वीडियो में दिखाये थे आपको LA girl के fixing pigment और आने वाली वीडियो में मैं आपको again दिखा दूँगी तो वो भी आप यहाँ पर add कर सकते हैं ठीक है और आपको इसको अच्छे से mix करना है बहुत अच्छे से mix करना है mixing अच्छी होगी तो आपका product बहुत ही अच्छा बनेगा ठीक है तो जितना light shade आपको चाहिए न उतना ही आप इसमें product add करते जाएंगे उतना ही light आपका product हो जाएगा यह बिल्कुल natural glowing मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ बहुत ही natural base बनेगा और कितनी अच्छे इसकी चमक होगी आप खुद देखेंगे तो एक बार जरूर यह वाला base आप try कीजिएगा तो देखें यहाँ पर मैं next और आपको बताती हूँ इसका undertone भी change हम करेंगे ठीक है तो आपको इसको अच्छे से mix करना है और mix करने के बाद में देखें यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखें हो चुका है ना इसका shade थोड़ा light दिख रहा है आपको इसका shade थोड़ा सा light हो चुका है you can see और देखें coverage भी इसके कितनी अच्छी है हाना देख पा रहे है अभी देखें आपको इसको अगर cool undertone में convert करना है मैं cool में convert करूँगे उसके बाद में मैं इसको warm में convert करूँगे ठीक है तो थोड़ा सा इसमें हमको add करना है blue and red okay mixing अच्छे से करनी है mixing प्रॉपर नहीं होगी तो guys आपके colors आपके client के अगर आप इनको apply कर देंगे तो कहीं पर blue कहीं पर red कहीं पर yellow कहीं पर white ऐसा लगेगा ठीक है तो mixing आपको बहुत अच्छे से करनी है proper करनी है थोड़ा time आप यहां लगा देना आपका time वहां बच जाएगा यह तो आप पहले भी बना कर रख सकते हैं और make up करते समय आपका बहुत समय बचेगा लेकिन mixing अच्छे से करनी है यह आपको विशेश स्रूप से ध्यान रखना है ठीक है product को हमें अच्छे से mix करना है तो मैं इसको अच्छे से mix कर लेती हूँ पहले उसके बाद में मैं आपको इसका result दिखाती हूँ अब यह देखे इसका underton almost change हो चुका है यह देखे यह red होगा तो इसलिए mixing आपको अच्छे से करनी है मैं यहाँ पर mix भी करके दिखा देती हूँ आपको अब देखे अब यह देखे गाईज आपको undertone का भी इसमें समझ में आ रहा होगा कि हमें कैसे undertone पहचानने होते हैं अब यह देखे रैड undertone जो cool undertone होती है उसके foundations इस तरह की होते हैं काफी लोग confused होते हैं काफी लोग के comments आते हैं तो उन लोग को बहुत confusion होता है यह देखे ठीक है यह अच्छे से mix भी हो चुका है और आप मैंने application की है तब भी आप देख लीजे ठीक है ना यह देखे next हम इसको warm undertone में convert करते हैं और फिर हम देखते हैं कैसा लगता है और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसको use किस तरह से करना है ठीक है तो यहाँ पर मैंने लिया है yellow और इसको हम yellow undertone में convert कर रहे हैं again mixing अच्छे से करनी है मैं आपको बापस बोल देती हूं mixing आपकी proper होनी चाहिए ठीक है so again हम इसको अच्छे से mix करेंगे so यह दिखे गाइस मैंने इसको अच्छे से mix कर लिया है और mix करने के बाद में मैं आपको दिखाती हूं इसका result really बहुत ही amazing बना है बहुत ही प्यारा लगा है यहाँ पर हम इसको और अच्छे से mix कर लेते हैं यह देखिए अब आपको फर्क नजर आ रहा है yellow undertone and cool undertone आ रहा है difference I think visible हो रहा है आपको अच्छे से यह देखिए अब देखिए कितना difference है दोनों में ठीक है so आपको क्या करना है देखिए इस तरह से जिस भी undertone का आपको चाहिए अभी आपको यह और light करना है तो आप इसमें और white add कर देगे so जिस भी undertone के according आपको work करना है आप इस तरह से उसको convert कर सकते हैं आपको इसको किस तरह से apply करना है आपको इसको apply करने के लिए आपके जो client का face है वहाँ पर cleansing करनी है toner लगाना है और moisturizer लगाना है आपको skin type के हिसाब से लेना है जो भी आपको moisturizer आप लेंगे तो वो आपको जरूर से देख लेना है क्योंकि skin type का ध्यान रखना बहुत जरूरी है skin prep हमारी अच्छी होगी तो हमारा makeup बहुत अच्छा हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए उसके बाद में आपको क्या करना है देखिए इसमें primer भी हमको skip कर देना है बहुत ज़ादा ही client की अगर open pores है तब आपको extra में primer लगाना है otherwise हमारे product में हमारे पास primer है तो हमको primer skip कर देना है और देखिए किस तरह से glowing base हमारा बनकर ready हो गया है और बस इसको all our face पर आपको apply कर देना है ठीक है all our face पर आपको इस तरह से apply कर देना है देखिए मैं इसको all light कर लेती अगर white मैं इसमें all add करती लेकिन मुझे इसको light नहीं करना है अभी बस मुझे इसको इसी तरह से use करना है ठीक है और कोई भी आपको wet beauty blender लेना है और इसको dab dab करते हुए आपको blend कर देना है ठीक है? इस तरह से देखे आपको blend कर देना है मैं आपको दिखा देती हूँ यह देखे इसका coverage भी आप देखे कितना अच्छा coverage है जबकि हमने इसमें कितने सारे liquid product एड़ किये हैं लेकिन उसके बाद भी आप इसका coverage देख सकते हैं और कितना natural base है ठीक है अगर आप और natural चाते हैं तो product थोड़ा सा कम apply कीजिए layers आप थोड़ी सी कम डालिए और अगर आपको अच्छा खासा makeup पसंद है तो आप थोड़ी layers आप 2-3 add कर सकते हैं ठीक है तो वो आप पर depend करता है अब यह देखे कितना glossy और कितना चमक चमक base बना है बिल्कुल कितनी shine है अच्छी और कितने अच्छे से यह set हो रहा है ठीक है तो आपको इसको अच्छे से set करना है अच्छे से blend करना है और उसके बाद में देखे आपको क्या करना है यह compact हमको लेना है और इससे हमको इसको अच्छे से लॉक कर देना है ये देखे इस तरह से आपको इसको अच्छे से लॉक कर देना है अब आप देखे कितने कम स्टैप्स में हमारा मेकप डन हो गया है ठीक है अब जो भी आपको ब्लशर हाइलाइटिंग अगर आपको और थोड़े से हाइलाइटि करनी है तो आप highlighting कर लीजिए contour करना है contour कीजिए blusher कीजिए and eye makeup कीजिए और आपका makeup done अब आप देख सकते हैं कितना glowing base बना है आप difference देख सकते हैं और कितना अच्छे से हम देख पा रहे हैं कितना अच्छा base बना है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए